दोस्तों वाईटी टूडियो की एक नई अपडेट आ चुकी है इस अपडेट की मदद से आप जो है अपने यूटूब वीडियो पे व्यूज को बढ़ा सकते हो अपने चैनल पर यहाँ पर सस्क्राइबर को बढ़ा सकते हो और अपने चैनल को बहुत ही आसानी से यहाँ प अपडेट की मदद से अपने चैनल को यहाँ पर ग्रोऊ कर सकते हो अपने यूटूब वीडियो पर व्यूज को बढ़ा सकते हो और अपने चैनल पर यहाँ पर चोटी क्रीटेश के लिए क्लिक किया गया रहा है तो इस अपडेट में यहाँ पर कुछ चीजे बताएगे य जो कि यहाँ पर बड़े-बड़े creators क्या करते हैं अपने जो है channel पर इन चीजों को apply करते हैं और यहाँ पर grow कर लेते हैं बड़े-बड़े creators आपके साथ यहाँ पर share नहीं करते हैं बड़ वाइटी studio ने क्या किया यहाँ पर एक update यहाँ पर कर चुका अगर आपकी YouTube वीड़े पर views नहीं आ रहें आपके चनल पर यहाँ पर subscribers नहीं बढ़ रहें और यहाँ पर आपके चनल ग्रो नहीं कर पा रहा है इस update को यहाँ पर समझ लो मैं आपको जो है इससे बहुत अच्छे से यहाँ पर समझाने वाला हूँ अगर आपको यह अपने YT Studio में आपको देखने मिल रहा है तो यहाँ पर आपको इससे कैसे समझना है कैसे यूज करना है और इस update की मदद से आप यहाँ पर अपने चनल को कैसे ग्रो कर सकते हो सब कुछ जो है मैं इस वीड़ो के आगे आपको बताने वाला हूँ एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीड़ो को लाइक कर दीजिगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिगा क्योंकि इस चैनल पर आपको जो है सारी जैन्यून वीड़ो देखने मिलेगी क्योंकि आपका टाइम बहुत ज़्यादा इंपोर्टन है इसलिए आपका इस चैनल पर टाइम वेस्ट नहीं किया जाता है तो चलिए मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि आखिर यह अपडेट क्या है और इस अपडेट की मज़से आप अपने चैनल कैसे ग्रोग कर सकते हो सबसे पहले आपको क्या करना है अपने वाटेट को ओपन करना है और यहाँ पर अनलेटिक्स पर क्लिक करना है आपको यह अपडेट मिल जाएगी यहाँ पर लिखा क्या है इसका मतलब है कि आप जो यहाँ पर नेक्ट वीडियो बनाने वाले हो उसके लिए idea जो है आप यहाँ पर find कर सकते हो और यह जो update है आपको यहाँ पर बताने वाला है ठीक है ध्यान से देखना मैं जो जो चीज़े बताऊंगा और जो चीज़े यहाँ पर important आपको मैं बोलूँगा वो चीज़े आपको अपने channel पर करनी है ठीक है जैसे ही मैं इस कुछ इस तरीकी से page देखने मिल जाएगा अब इस पर लिखा क्या है मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ be inspired by your audience मतलब जो है आपको अपनी audience से यहाँ पर inspired होना है अब यहाँ पर नीचे भी क्या लिखा है मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ जैसे ही मैं यहाँ पर आगे करता हूँ यहाँ पर आप देता हो क्या लिखा है डिग इंटू unanswered question मतलब आपको क्या करना है कि अपने चैनल पर जो है वाइटी स्टूडियो में आना है और आपको जो है comment section में जाना है ठीक है जो जो ऐसे comment है जिनमें यहाँ पर question पूछा आप क्या कर सकते हो कि उन से यहाँ पर idea ले सकते हो और यहाँ पर next video उन topic पर यहाँ पर बना सकते हो क्योंकि आपके चैनल पर जो भी यहाँ पर comment आते हैं वो आपकी जो वीडियो को देखते हैं तब जाकि यहाँ पर comment करते हैं आपको क्या करना है कि उन comment पर आप यहाँ प पर बना सकते हो ठीक है अब यहाँ पर मैं आप फिस आगे चलता हूँ अब यहाँ पर लिखा क्या है explore what your audience watch recently मतलब कि यहाँ पर आपको धूंड़ना है कि आपकी audience ने यहाँ पर recently कौन कौन सी वीडियो को देखा है यहाँ पर आपको धूंड़ने की जरुवत नहीं है YouTube ने आपको वाइटी स्टूडियो ने आपको खुद बता दिया है कि यहाँ पर यह तीन वीडियो है या नहीं आपको शॉट वीडियो अपनकर पर वीडियो को बना देना है अब मैं ऐसा क्यूं बोल रहा हूं क्यूंकि आपके चनल पर जितनी भी audience है वो ऐसे ही topics यहाँ पर देखना पसंद कर रही है और जब आप अपने चैनल पर जो हैं इन्ही वीडियो को यहाँ पर देखती है और यहाँ पर लाइक करती है तो YouTube को एक बहुत अच्छा रिस्पॉंज आता है कि इसके जो है subscribers यहाँ पर active है और वीडियो पर यहाँ पर engagement आ रहा है तो यहाँ पर आपकी वीडियो को नए लोगों तक बेशता है क्योंकि आपकी जो audience है वो इसी तरीके की वीडियो यहाँ पर देखना पसंद कर रही है और अभी हाली में उन्होंने ऐसी ही वीडियो को YouTube पर देखा है अब यहाँ पर मैं आगे चलता है अब यहाँ पर क्या लिखा है कि और channels that they watching मतलब कि आपकी जो channel पर अभी यहाँ पर आपको क्या बताया गया कि आपके जो audience है वो किस तरह की वीडियो को यहाँ पर देखना पसंद कर रही है अभी यह आपको क्या बता रहा है कि आपके channel पर जो audience है वो कौन-कौन से channel को यहाँ पर देख रही है आपके चैनल के अलावा वो यहाँ पर कौन-कौन से और चैनल को यहाँ पर देख रही है तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यह तीन चैनल यहाँ पर मुझे शो कर रहा है मतलब मेरी जो चैनल की ओडियन्स है वो यह तीन चैनल को यहाँ पर देख रही है इन तीनो चैनल को उन्होंने यहाँ पर सस्क्राइब करके रखा और इन तीनो चैनल की जो वीडियोस है वो यहाँ पर देख रही है तो आप क्या कर सकते हैं कि इन तीनो चैनल को यहाँ पर सस्क्राइब कर सकते हैं और यह जैसी वीडियो बनाते हैं, आपको क्या करना है कि इनको वीडियो को देखना है, और इनकी वीडियो से आपको यहाँ पर आइडिया लेना है, और अपने चनल पर वैसी ही वीडियो बनानी है, ठीक है, और जब आप वैसी ही वीडियो अपने चनल पर बनाओगे, तब भी आप यहाँ पर idea ले सकते हो कि आपको यहाँ पर next video कौन सी बनानी है ठीक है यहाँ पर मैं slide करता हूँ अब यहाँ पर लिखा क्या है आप यहाँ पर देख सकते हो popular searches for your topic मतलब कि YouTube क्या कह रहा है कि आपके channel पर जो सबसे ज़्यादा search की जारी है ठीक है उनमें मेरी videos यहाँ पर show हो रही है अब यहाँ पर कौन कोशी topics है how to monetize YouTube channel 2024 green screen channel monetize होगा या नहीं green screen short video monetization मतलब यह जो तीन topic है वो मेरे channel पर बहुत ज़्यादा search की जारी है आपको क्या करना है कि आपके IT studio में भी यह तीन topic यहाँ पर आपको show कर रहा होगा आप जब इन topic पर फिर से यहाँ पर videos को बनाओगे तो उस पर आपको बहुत अच्छे खासे views देखने मिलेंगे और जब views आएंगे तो subscribers भी आएंगे और आपका channel भी grow करेगा तो आपको क्या करना है कि इन तीन topic पर कि आप इन videos को यहाँ पर देख के idea यहाँ पर ले सकते हो अपनी videos को बनाने की लिए ठीक है तो यहाँ पर जितने भी यहाँ पर topics दिखा रहा है उसके हिसाब से मुझे यहाँ पर videos को यहाँ पर YouTube ने show कर दिया है आप क्या कर सकते हो कि इन video को देखके आप यहाँ पर आइडिया ले सकते हैं कि आपको अपनी वीडियो को इन टॉपिक पर कैसे बनाना है ठीक है अब यहाँ पर मैं next करता हूँ next करने बाद आप यहाँ पर लिखा क्या है now make it your own अब आपको जो है मैंने बता दिया कि आपको कैसी वीडियो यहाँ पर बनानी है आपकी यहाँ पर यहाँ पर यूटूब पर देख रही है और कौन कौन से चैनल को यहाँ पर वो देख रही है आपको यह सारा कुछ यहाँ पर मैंने अभी बता दिया अभी आपको क्या करना है कि आपको अपनी खुद की वीडियो यहाँ पर बनानी है बट नीचे क्या लिखा है Take inspiration from your audience, add your unique perspective मतलब आपको क्या करना है कि inspiration आपको यहाँ पर अपनी audience से inspiration लेना है कि वो कैसी यहाँ पर वीडियो को देख रही है कौन-कौन से channel को देख रही है और यहाँ पर आपको अपनी खुद की वीडियो बनानी है बट आपको अपनी वीडियो में अपना खुद का perspective रखना है मतलब कि जो यहाँ पर उस वीडियो में बोला गया है आपको यहाँ पर same copy नहीं करना है आपकी उस यूडियो पर उस topic पर क्या राय है आपको अपनी खुद का यहाँ पर perspective add करना पड़ेगा जब आप ऐसा करते हो तो आपका channel भी यहाँ पर grow होता है आपकी YouTube वीडियो पर views भी आते हैं अब यहाँ पर यह update मैंने आपको बता दी इस update में अगर आपको कुछ भी नहीं समझ में आया होगा तो मुझे यहाँ पर comment करके बता दीजेगा और यह update बहुत ही ज़्यादा important है अगर आपको यहाँ पर अच्छे से समझ आ गया होगा इसे find कर सकते हैं कि उनकी जो चैनल की जो audience है वो यहाँ पर YouTube पर कैसी कैसी वीडियो को यहाँ पर देख रही है और कौन कौन से चैनल को यहाँ पर देख रही है तो उसके लिए आपको क्या करना है यहाँ पर अपने वाइटी शूड़ो को open करना है अनलिटिक्स में आना है और यहाँ पर audience वहाँ टैब मिलेगा उस पर क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर नीचे आपको स्क्रोल करना है स्क्रोल करना है आपको यहाँ पर दो option मिल जाएगा what your audience watches और यहाँ पर channel that your audience watches आपको यहाँ पर दोनों ही यहाँ पर मिल जाएगा आप ऐसे यहाँ पर पता कर सकते हो कि आपके चनल पर जो ओडियन्स वो किस तरह की वीडियो को यहाँ पर देख रही है और कौन-कौन से चनल को उन्होंने यहाँ पर सस्क्राइब करके रखा है दोनों ही आपको यहाँ प में पता कर सकते हैं अगर आपको यह अपडेट नहीं मिलिये दो नहीं मैणिने आपको यहां पर बता दिया दो आपकी यहां पर आपको अपडेट ने कुछ भी ने रहा आप सोन घाल तो आप मुझे कमेंट कर सकते सब्ला mortar बाласт तुड़ अजम